Hi guys, welcome to my YouTube channel English is fun में आपका स्वागत है। मैं हूं आदित्य सिंह। आज मैं लेकर आया हूं एक और शानदार वीडियो। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट सेंटेंसेस जो हमारे डेली बोलचाल में काम आते हैं, जो हम फ्रेंड वगैरह से आपस में बात में यूज ले सकते हैं। तो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो गाइज आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो गाइज फर्स्ट सेंटेंस है हमारे पास, वो तुम्हारी होने वाली वाइफ है। तो गाइज इसको हम बोलेंगे she is your wife to be. She is your wife to be. वह तुम्हारी होने वाली वाइफ है। She is your wife to be. Next sentence है हमारे पास, तुम इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हो। Why are you rushing. Why are you rushing. तुम इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हो। इसको हम इस तरह से बोलेंगे why are you rushing. Next है हमारे पास, तुम मेरी बात क्यों नहीं मानते। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे why don't you act upon my words. Why don't you act upon my words. Next sentence है हमारे पास, मुझे हिचकियाँ आ रही है। इसको इंग्लिश में हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे, I am getting hiccups. I am getting hiccup, आप ऐसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में, उसका चेहरा जाना पहचाना लगता है। हम फ्रेंड वगैरह से बोलते हैं कभी कभार, तो हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे इसको, हर फेस या his face looks familiar. Her face looks familiar, उसका चेहरा जाना पहचाना लगता है। नेक्स्ट हमारे पास में, मुझे कल रात को अच्छी नींद आई। ये हम कई बार मम्मी पापा वगैरह, भाई बहन वगैरह से, दोस्त वगैरह से बोलते हैं। तो गाइज नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास, तुम्हारी आवाज़ कट रही है। ये हम कई बार बोलते हैं, इसको हम तो कई बार बोलते हैं कि तुम्हारी आवाज़ कट रही है। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं, your voice is breaking up. Your voice is breaking up, आप इस तरह से बोल सकते हैं। नेक्स्ट है, वह तुम्हारी क्या लगती है। ये भी हम कई बार बोलते हैं, वह तुम्हारी क्या लगती है। तो who is she to you. Who is she to you. अगर वह मेल है, वह अगर वह तुम्हारा क्या लगता है, अगर मेल है तो आप बोलेंगे who is he to you. Who is he to you, इस तरह से आप बोल सकते हैं।
तो गाइस नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास में, तुमने उस लड़की को कैसे पटाया? ये हम फ्रेंड वगैरह में बोलते हैं। तो इसको हम बोल सकते हैं how did you impress that girl how did you impress that girl next है, इस बात पर तो पार्टी बनती है। ये हम तब यूज़ करते हैं तब कोई कुछ सक्सेस पा लेता है, कुछ अच्छा काम होता है तो हम फ्रेंड वगैरह या कुछ घर में बोलते हैं कि इस बात पर तो पार्टी बनती है। तो हम इसको इंग्लिश में कैसे बोलते हैं कि इसको बोलते हैं this calls for a party इसको हम बोलेंगे this calls for a party next हमारे पास है, मेरे चेहरे पर गड्ढे पड़ते हैं। ये भी आपने कई बार बोला होगा या सुना होगा। इसको इंग्लिश में हम बोलेंगे I get dimples on my face I get dimples on my face तो गाइस आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। एंड आगे ही ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। And thank you so much for watching this video.